Hello students, तो चलिए next video lecture शुरू करते हैं, हम chapter कर रहे हैं 11th class का structure of atom अब तक हम discovery of fundamental particles, electron, proton और neutrons पढ़ चुके हैं उसके बाद हमने पढ़ा J.J. Thomson model of atom and then Rutherford model of atom Rutherford model of atom की जो basic drawbacks रही थी, उनमें से जो एक कमी थी Rutherford model के अंदर वो थी कि Rutherford model जो spectra generate हुए थे, line spectra बहुत सारे elements के generate हुए थे उनको explain नहीं कर पाया था तो students मैं आपको बता दूँ, इस lesson का जो पूरे का पूरा graph है, वो आपके दिमाग में होना जरूरी है हमने fundamental particles की discovery पड़ी, Rutherford के model की कमिया पड़ी तो पहले आप ये चेक करिए कि क्या J.J. Thompson के model की कमियों को Rutherford के model ने दूर किया था या नहीं किया था किया था क्योंकि proton, neutron, nucleus के अंदर होते हैं, scattering क्यों होती है alpha particles की वो उसने बता दिया था, जिस scattering के बारे में J.J. Thompson नहीं बता पाया था, अब Rutherford की जो कमिया है क्या उसकी कमियों को आने वाला model दूर कर पाएगा या नहीं कर पाएगा वो जानने के लिए हमें नए model की तरफ प्रोसीड करना पड़ेगा लेकिन उससे पहले, जो Rutherford की एक basic drawback थी कि वो line spectra जो थे, उनको explain नहीं कर पाया था उनको explain करने से पहले चलिए हम, line spectra का जो basic है that is, जो nature of light है, उसके बारे में हमें पड़ना पड़ेगा कि light का नेचर कैसा होता है, तो उसके बारे में हमें आज क्या करना पड़ेगा पढ़ना पड़ेगा, तो चलिए start करते हैं, मैं हूं तरसीम जटेंड और आप देख रहे हैं जटेंड classes, radiations, light के बारे में हमें आज पढ़ना है about light, तो बेसिकली यह पता चला, कि यदि किसी source से light generate होती है या radiations निकलती है, बेटा, radiations यदि कहीं से emit होती है, light निकलती है तो वो wave की form में निकलती है, in the form of wave, तो wave form में वो light emit होती है जैसे wave transmit करती न, ऐसे zigzag, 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 इस तरह से wave की form में light क्या होगी emit होगी, तो कहीं से जो light emit होती है, बेटा, वहाँ से हम बोलते हैं कि electromagnetic radiations निकलती है, electromagnetic radiations emit होती है अब ये electromagnetic radiations क्या होती है, उसके बारे में जानना है, आज इस वीडियो के अंदर तो जैसे sun से बिटा, sunlight हमारे तक पहुँच रही है, तो हमें उनकी nature के बारे में जाना है electromagnetic radiations आपने बहुत सारी सुनी होगी, radio wave, x-ray, gamma rays, ये जो 5G signal है ये सब electromagnetic radiations के अंदर count होते हैं, तो आज हम जानेंगे क्या होती है electromagnetic radiations, क्या-क्या उनकी characteristics होती है, detail में one by one तो electromagnetic radiation, चलिए माल लेते हैं, इस point से हमारी wave निकल रही है और wave जा रही है, इस direction है, यहाँ से wave ट्रांस्मीट हुई और इस direction में वो propagate कर रही है, तो यदि उस radiation के साथ, उस wave के साथ electric field जुड़ा हो, electric field electric field, यह electric field है विटा, this is electric field, किसी wave के साथ electric field जुड़ा हुआ है और उस electric field के perpendicular direction में, देखो perpendicular, कुछ इस तरह से देखे, perpendicular direction में, यदि magnetic field भी propagate कर रहा है, तो ऐसी radiation को electromagnetic radiation बोलते हैं, तो यह कुछ इस तरह से देखो, मैंने यहाँ रसी बांद दी, उस रसी को मैं ऐसे ऐसे कर रहा हूँ, तो wave ऐसे ऐसे होगी, ऐसे ऐसे ऐसे, तो यह तो हो गया इलेक्ट्रिक field, इलेक्ट्रिक field, और उसी wave के साथ यदि इस तरह से देखना, आपकी तरफ, फिर बोर्ड की तरफ, फिर आपकी तरफ, फिर बोर्ड की तरफ, देखो, अंदर, बाहर, अंदर, बाहर, कौन सा फिल्ड उसके साथ जुड़ा हो, मेग्नेटिक फिल्ड, और यह एलेक्ट्रिक फिल्ड और मेग्नेटिक फिल्ड एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो, तो ऐसी रेडियेशन्स को इलेक्ट्रो मेग्नेटिक रेडियेशन्स बोलते हैं taonsi radiations in which electric field and magnetic field propagate propagate perpendicularly perpendicularly with each other with each other and with propagation of wave propagation of a wave such radiationsướnds It is misförtари donc आपका doubt clear रहना चाहिए electromagnetic radiations cit念 उलेक्टिक फिल्ड और magnetic field एक दूसरे के perpendicular 90 डिगरी के ंगल पर प्रोपेगेट करते हैं वेव की प्रोपेगेशन के साथ ऐसी रेडियेशन को इलेक्ट्रो मेगनेटिक रेडियेशन बोलते हैं तो चले प्रोशीड करते हैं कुछ क्रेक्टर स्टिक्स के बारे में जो ये जो वेव सोते हैं वो वेव की फॉर्म में travel करें देखो waves की form में travel करें तो इस wave की कुछ characteristics हम discuss कर लेते हैं let's proceed तो चलिए बटा characteristics of wave में हम proceed करते हैं सबसे पहला है हमारे पास wavelength wavelength तो क्या होती wavelength देखे मान लीजे आपके पास इस direction में ये wave प्रोसीड कर रही है this wave is proceeding in this direction ठीक है अब जो ये height है ये दको ये ऊपर की तरफ जो बना हुआ इसको बिटा crest बोलते हैं this is known as crest इसको भी क्या बोलेंगे crest जो पहाड की तरह ऊपर की तरफ बना हुआ इसको crest और जो ये wavelength का मतलब क्या होता है wavelength का मतलब है कि दो crest पकुड़ लीजए एक crest ये करेस्ट है इनके बीच का जो डिस्टेंस होगा that is also wavelength तो wavelength क्या हुआ दिस्टेंस बिट्विन तू consecutive crest और तू consecutive टरफ दो consecutive बेटा consecutive को मतलब है लगातार crest और consecutive टरफ के बीच कई जो दूरी है वो wavelength कहलाएगी wavelength को बेटा lambda से denote करते हैं ऐसे lambda this is known as lambda lambda ठीक है यूनिट क्या होगी जो length की unit होती है length की यह लंबाई ही तो है यहां से यहां तक की लंबाई ही तो है जो length की unit होती है meter millimeter centimeter angstrom ठीक है picometer यह सब unit होगी हमारे पास wavelength की तो wavelength आपको meter में given हो सकती centimeter में angstrom में picometer में कहीं पर भी होगी तो आपको बताना बेटा मैं तीन wave लिख रहा हूं किसकी wavelength सबसे ज्यादा है ठीक है आपको बताना है तो पहली wave है यह अगली wave है बेटा यह और अगली wave है बेटा यह बताए किसकी wavelength सबसे ज्यादा है बताओ अगला करस्थ यहां तो बेटा कितना distance हो रहा है इसका करस्थ यहां इसका करस्थ हो गया नहीं हो गया इसका करेश्ट यहां इसका करेश्ट है यह भी कम distance हो गया तो बताइए किसकी wavelength सबसे ज़्यादा है A B C में से चाह करिए तो बटा A की wavelength B से ज़्यादा B की wavelength C से ज़्यादा तो I hope आपको wavelength में कोई की भी डाउट नहीं है दो करेश्ट यह दो टरफ के बीच की जो दूरी है that is known as wavelength चलिए प्रोशीड करते हैं next characteristics की तरफ तो चलिए बटा next characteristics की तरफ प्रोशीड करते हैं वो है हमारे पास frequency तो frequency को समझने का सबसे मैं general example देता हूं माली जी आप जहां बैठे हूं वा रूम में पंखा चल रहा है तो एक सेकिंड में वो पंखा कितनी बार घूमेगा वो उस पंखे की frequency है उस पंखे की frequency तो क्या होता है frequency number of cycles per second एक सेकिंड में कोई भी object कितने cycle complete करता है that is known as its frequency for example wave के cycle से क्या मतलब है सर देखो wave के cycle अब यहां से यहां गई फिर वापिस यहां आई तो यह बटा एक cycle complete हो गया एक cycle फिर wave यहां से यहां गई वापिस यहां आई तो यह कितने cycle complete हो गए दो cycle तो यह यहां से यहां गई तो कितने cycle complete हो गए तीन तो one two three तीन cycle हो गया नहीं हो गया तो यह इसकी क्या कहलेगी frequency number of cycles per second is known as frequency frequency समझ में आ गया अब आपको बताना किसकी frequency जादा है आप बताना देखना आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगे लिए पर एक और वेव बना रहा हुं है यहाँ पर बहुत अच्छे से केलियर होगा बेटा आपको ठीक है थर्ड वेव भी बना रहा हूं मैं यहां पर बताए किसकी फ्रिक्वेंसी जादा लग रही बटा देखो यह यहां से गया यहां जल्दी जाएगा है ना यह यहां गया फिर यहां फिर यहां दूर गया है ना यह A मान रहा हूं मैं यहां B मान रहा हूं यह C मान रहा हूं तो एकी प्रिक्वेंसी ज्यादा है B से C से समझ पारे हो frequency को कोई दिक्कत तो नहीं है चाहिए मैं कहूं आपसे wavelength बताईए वेवलेंथ किसकी ज्यादा सर गये लिए सर गतना distance है इसकी wavelength कम है सर और इसकी wavelength और भी कम है और भी कम है तो इसका मतलब यदि मैं wavelength पूछूं तो आप आंसर दोगे C B A यदि मैं आपसे frequency पूछूं तो आप आंसर दोगे A B C यहाँ पर तो क्या आपको ऐसा नहीं लग रहा यहाँ पर कि frequency और wavelength में एक relation आ गया है कि यदि wavelength कहीं पर ज्यादा होगी देखो wavelength कहीं पर ज्यादा होगी C में wavelength ज्यादा है तो वहाँ पर frequency कम हो जाएगी frequency सबसे कम wavelength ज्यादा तो frequency हो जाएगी बेटा सबसे कम सबसे कम तो यह inversely proportional का लेसन आ गयाίht 크ॲेंशी में और वेवलेंग में तो कहीं पर यदि अज़ैदото मिनी कर्था जाएगी मेरी फ्रिक्वेंशी मेंच्थी कम हो जाएगी मेरी bere मुन नहीं नहीं ना ना इट्स नू से डिनोट करेंगे फ्रिक्वेंशी को स्ड एकल पर सेकंड इसकी यूनिट हो जाएगी साइक Originals और स oneself पर सेकंड को बोलता हुट है हर्ट मिलंग बोला जाता है हर्ट भोला जाता है तो अब क्लियर और को बिएव एसको इसा वी लिखते है theme और किसी पॉइंट में से कितनी आँ पास हो रही है वही उसकी frequency होगी तो जैसे मैं यहां पर बेटा एक point मालो यह point चली यह point मैं इसका यहां point मालेता हूं यहां है point ठीकर मैं इसका point मालेता हूं कि यहां है तो बताओ किसमें ज्यादा wave pass होगी इस point में से इसकी तो wave जल्दी Safeway मानके छलो आप इतने सैकल को साइकलゆां कम होगी तो फ्रिकवेंशी के לש key कमों होगी पेटा इसकी तो कोई डौट नहीं है अब को प्रिकवेंशी में Number of cycles per second Newर से देनोट करेंगे हड्स इसकी क्या होगी यूनिट चलिए करते हैं next point की तरफ तो next point है पेटा हमारे पास amplitude बहुत असान है समझने में एसे denote किया जाएगा amplitude को तो यहां पर है कुछ इस तरह से यह है और हमारे पार करस्ट की जो हाइट है ना यह हाइट यह हाइट इस हाइट इस नोन क्या है हाइट ओफ करस्ट हाइट ओफ करस्ट और डैप्थ ओफ टरफ टरफ की डैप्थ और हाइट करस्ट की इस नोन एज एंप्लिटूड यूनिट क्या होगी बेटा फिर से मीटर नैनोमीटर सेंटीमीटर कुछ भी हो सकती है जो होती है वही एंप्लिटूड की यूनिट्स होंगी तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है आपको ठीक है अब आप खुद से सोचिए पाइटा इंप्लिटूड यदि ज़्यादा होगा यह देखो यह देखो यह और एंप्लिटूड यदि कम होगा तो देखो फ्रिक्वेंसी प Amplitude यदी increase HOगा क्या increase होगा बेटा amplitude यदी increase होता है ठीक तो बताव फरक पढ़ रहा ना यहां पर वेवलेंद में और किसी में फरक पढ़ रहा है हमारे पास इसमें फ्रिक्वेंसी में भी फरक पढ़े दो नहीं होना चाहिए इन में से किसका है यह उज मैंने बनाए इंप बी इस से मिटिस का हैं सब हुआ कि जाड़ा KROVSC ऐए सबसे कम है और सी इस डा ओडर ओंप्लीट्यूड हुआ जाएक चलिए नैक्स क्रेकी स्टिक की दभधते है तो चलिए बीटा प्रोसीज करते हैं वेव नंबर की तरफ समझाना आप वेव नंबर आपको मैं आप समझाता हूं मालीजी एक वेव यह है हमारे पास this one is the wave ओके एक वेव है आपके पास यह हमें बताना है किसका एंप्लिट्यूड यहां पर ज्यादा इसोरी वेव नंबर नोट एंप्लिट्यूड वेव नंबर नंबर ओफ वेव पर यूनिट लेंथ अब मालो एक यूनिट लेंथ मालो आप इसकी माल लेते हैं यहां से यहां तक मैं एक सेंटीमिटर माल लू बेट एक वेव आई एक दो ये तीन ये च्यार ये पांच और ये छे छे वेव आई या नहीं आई ये इस एक साइकल को एक वेव मानेंगे हम तो यहां पर कितने आई बैटा एक और लगबग दो के करीब आई इसको दी मैं यहां तक माननों तो लगबग इसके करीब आई बैटा दो वेव तो बटता यह जिसमें नंबर ओफ वेव पर यूनित लेंथ में ज्यादा है उसका वेव नंबर ज्यादा तो वेव नंबर क्या है number of waves per unit length किसी एक particular unit length में unit length मतलब एक centimeter ही माल लो या एक meter माल लो unit का मतलब एक centimeter एक meter में कितनी waves आती है वही उसका wave number कहलाता है तो आप लोग बताना वही ध्यान से यदी wave number ज्यादा है यदी wave number ज्यादा denote करेंगे इसको new bar से new के उपर बार लगा दो इससे denote करेंगे यदी wave number ज्यादा है तो बता ये frequency ज्यादा होगी या कम होगी बताओ देखो wave number ज्यादा तो जल्दी जल्दी wave पास नहीं होरी तो फ्रिक्वेंसी भी ज्यादा होगी समझ में आ गया वेव नंबर ज्यादा तो फ्रिक्वेंसी भी क्या होगी ज्यादा अब बताओ वेव नंबर यदी ज्यादा है तो वेव लेंद पर क्या फरक पड़ेगा बताओ इसर यहां वेव नंबर ज्यादा है तो वेव लेंद तो देखना छोटी सी है बता रही अरे इतनी वेव लेंद है बस क्या चिर्कुट टाइप वेव लेंद है आपर तो चिर्कुट वेव लेंद है यहां वेव लेंद देखना कितनी ज्यादा तो इसका मतलब वेव नंब जादा होगा तो frequency जञदा होगी वेव नमबर ज़्यादा होगतườ वेव लेंद क्या हो जाएगा तब आप समझ गए ंधै तो सुंह जांगered wavelength is called Wave number उसको क्या बोलेंगे बटा wave number तो lecipro bisogna know as wave number clear है बिल्कुल अब wavelength की उनिट बताओ क्या थे बिटा मीटर सेंटीमीटर-pico-M मीटर c Hai तो वेव उनिट क्या हो जाएगी मीटर इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स उपर चला जाएगा तो इनवर्स हो जाएगी थाए तो जो लेंथ पास ऊचांग मांस कु कोई प्रोबलम नहीं है आसान है बिलकुल चीज़ें तो चले बढ़ते हैं Speed of, या वे, Velocity, Velocity of Wave, तो क्योंकि बैटा, हम Electromagnetic Radiations पढ़ रहे हैं, तो जो Velocity होती है, वे, उसकी, जो Electromagnetic Radiations की, जो Speed होती है, Speed, वो बैटा, Speed of Light के Equal होती है, Speed of Light के Equal, अब Light की Speed को Denote किया जाता है, बैटा, C से, C is Speed of Light, वो होती है, 3 into 10 raised to power 8 meter per second, तो इसमें कोई doubt नहीं रखें, बच्चे, आप, Speed of Light होती है, 3 into 10 raised to power 8 meter per second, इसी Speed से, जो हमारे पास Electromagnetic Radiations है, वो क्या करती है, प्रोपेगेट करती है, तो बैटा, Rutherford के Model की कमियों को दूर करने के लिए, हम Spectra की तरफ प्रोसीड कर रहे हैं, तो हम पढ़ रहे हैं Electromagnetic Radiations के बारे में, जो Radiations जिनके अंदर Electric और Magnetic Field एक दूसरे के साथ associated होते हैं, 90 degree के एंगल पर प्रोसीड करते हैं, they are known as Electromagnetic Radiations, तो Electromagnetic Radiations क्योंकि waves की form में होती है, इसलिए हमने उनकी characteristics पढ़ी, क्या क्या पढ़ा, हमने wavelength पढ़ा, frequency पढ़ा, wave number पढ amplitude पढ़ा, speed पढ़ी है, क्या पढ़ी है, speed, मैं आपको बता दूँ जो Electromagnetic Radiations होती है, इन Electromagnetic Radiations को कोई सी Medium की requirement नहीं होती, प्रोपेगेट करने के लिए, जैसे मैं बोल रहा हूँ अभी, तो बोलने के लिए, जब मैं बोलता हूँ और आपको सुनाई देता है, तो इसके ल है, उनको किसी Medium की requirement नहीं होती, वो बिना Medium भी travel कर सकती है, जैसे Sunlight Space में से बिना Medium धरती तक आ रही है, तो वो भी तो प्रोपेगेट कर रही है, तो इसका मतलब वो भी क्या है, हमारे पास Electromagnetic Radiations हैं, तो चलिए, बहुत सारी Electromagnetic Radiations हमारे पास हैं, उनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, तो चलिए, बहुत सारी Electromagnetic Radiations में, कुछ Magnetic Radiations यहां पर लिखी हुई है, Electromagnetic Radiations, Cosmic Race होती है, Gamma Race होती है, X Race को तो आप जानते हो, Ultra Violet Race को भी आप जानते हो, Visible Race, जो हमें साथ कलर दिखाई देते हैं, तो वो Visible Race होती है, कौन सी Race होती है, Visible, Infra Red Race होती है आयार जिनको बोलते हैं, Microwaves होती हैं, और Radio Waves, तो यह Electromagnetic Radiations हैं, तो जब आप Left to Right जाओगे बेटा, देखना, Cosmic Race से जब आप Radio Wave की तरफ जाओगे, तो wavelength increase हो रही है, और frequency decrease हो रही है, हमें अभी अभी पढ़ा कि wavelength और frequency का inversely proportional का relation है, Left to Right wavelength बढ़ रही है, frequency गड़ रही है, तो इसका मतलब Radio Wave की wavelength सबसे ज़्यादा है, और Cosmic Race की wavelength सबसे कम है, समझ गए, जब आप Right से Left आओगे बेटा, तो frequency increase कर रही है, तो इसका मतलब Cosmic Race की frequency सबसे ज़्यादा है, और wavelength सबसे कम है, Radio Wave की wavelength सबसे ज़्यादा, frequency सबसे कम, तो यह इसी order में याद रखनी है, आपको, यह order आगया, Cosmic, Gamma, X-ray, UV, Visible, Infrared, Microwave, Radio Waves, आपको यहाँ से भी पता चल रहा हो, देखो, यहाँ से, यहाँ wavelength कम है, देखो, Left side में wavelength कम, Right side में wavelength क्या रही बेटा, ज़्यादा हो रही है, तो Right side में wavelength बढ़ रही है, Left side में frequency बढ़ रही है, तो कर लेंगे बेटा, तो EM radiation से, इनका अभी चुटकियों में order याद हो जाएगा, तो लिखे भाई मेरे साथ trick, कल गाड़ी, X-UV, गाड़ी होती न, X-UV गाड़ी, I, X-UV, कल गाड़ी, X-UV, I, माई रे, माई रे, अपनी माग को बता रहा है कोई, कि कल गाड़ी, X-UV, I, माई रे, चलिए इस से बताते हैं, कल से बटा है, कोस्मिक रेज, ठीक है, गव से है बटा, गामा रेज, गामा रेज, ठीक है, कर लेंगे गामा रेज, X का मतलब बटा, X रेज है, U का मतलब बटा, इफ्रारेड रेज, माई का मतलब माईक्रो वेव्स, और रे का मतलब बटा, रेडियो वेवस, तो हो जाएगा याद, तो लेट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् स्पेक्ट्रा होता क्या है जहां पर अलग अलग रेडियेशन्स को उनकी वेवलेंथ या फ्रिक्वेंसी के डिक्रीजिंग या इंक्रीजिंग ओर्डर में रखा जाता है तो उसको स्पेक्ट्रा बोलते हैं 10th कलास में आप पढ़ते थे विब ग्योर वी आई बी जी वाई ओ और यह आपने स्पेक्ट्रा पढ़ा होगा तो बोलो विब ग्योर में सबसे ज्यादा वेवलेंथ कौन से कलर की होती थी रेड कलर की वेवलेंथ सबसे ज्यादा होती थी सबसे कम वेवलेंथ की होती थी वाईलेट कलर की फ्रिक्वेंसी सबसे क्या होगी ज्यादा होने वा है तो विजीबल Russia की बात कर लेते हैं वीजीबल तुमारे पास यह कलर वीजीबल होते हैं विब गयोर क्या होते हैं यह यह लिए नहीं को तो आपको ऊते हैं कि और जो में नहीं नहीं देख सकते आपको बताना है यह कहीं से पता करना एक這種 map का विजीबल रजेंज यह कितनी वेवेवलंट से कितनी वेवšeलंट तक का होता है मतलब हम कितनी से किज़ी रेडियसं को आपको कहीं से लौन के सबाढ़ हैं यह आपको कहीं से हाघJe कमेंट में मताइए आप लोग ठीक है तो आपको कहीं पर मिले mee low 30яти से 760 nm के आसपास मिलेगा, कहां से कहां से मिलेगा, 389 nm से 760 nm तक का वीजीबल रीजन होता है, तो 386 nm की रेडियेशन को हम देख सकते हैं, तो यह था मारे पास ऐलेक्टो मेगनेटिक रेडियेशन का स्पेक्ट्रा, चलिए प्रोशीड करते हैं, नेक्सट्ट्टीकी तरफ तो चलिंद की तरफ प्रोषीड करें तो century à हिससाइन को उटाना थो आफने को उसी कस लिए कर आना पड़ा तो सब्सक्राइब करेंगे तो वहां पर आपको यहाद होना चाहिए तो भई रट्टा मार लिजी चीज का तो याद रखना है आपको इस रिलेशन को याद गरना है c is equal to new lambda और यह जो वन एंग्स्ट्रोम होता है जो लेंथ की उनिट होती है वह 10 की पावर माइनस 10 मीटर के इक्वल होती है am से याद होताएगा एंग्स्ट्रोम और यह तो गलती हो गई है एम का मतलब तो 10 होता ही नहीं है यह यह कोई ट्रीक नहीं है इसके लिए है ठीक है इसके लिए ट्रीक है ठीक है एक assessment में नैसे नैनो नैसे नाइन तो 10 की पावर माइनस नाइन मीटर होते है हो गया यह तो यादन विटा हो जाएगा चल्यागे चलते हैं ठीक हो कि कि चल्बी याद करेंगे ठोड़ा मैं बस ट्रीक ही को में टाइम पास ही कर रहा हूं पार रहा हुं यह लगा लिज़े उह эфф UK Founder में कितने है बिटा मीमिटर 1212 तो बाइब तो अश fifteen भंभत से ऑब पी-से पी-कई-विए-बसफ्यारद फिर्टा-इस और सब्सक्राइब कर लेते हैं तो चलिए चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-दो कर लेते हैं देखें यहां से बोर्ड में तो नुमेरिकल पूछा जा सकता है चोटा मोटा नुमेरिकल बट कुम्पेटीशन में यहां कोई पोसिबल नहीं है बट यह रिलेशन कहीं पर जो सकत 뚝क बड़ा नुमेरिकल सोल करें है電ग हुआ क्लेट उलकर ट्रीक्वेंची निबाक इनफ्रा रेडशय की लग दढ़कार सिमारे पास त्री को पहले में इसे करना पड़ेगा टैंट की पावर माइन इसना इन से मल्टिप्लाई कर दिए तो 3 इंटू में 10 की पावर माइनस 3 मीटर आ गया आ गया अब हमें पता है कि सी इकल्स टू होता है न्यू लेमड़ा बिटा तो न्यू किसके को हो जाएगा बिटा सी बाइल लेमड़ा के कुल सी सी क्या हो तो बिटा स्पीड ओप लाइट लेमड़ा की वैल्यू कितने आगई 3 इंटू 10 रिज्टू पावर माइनस 3 3 से 3 कैंसल हो गया तो उपर जाएगा तीन तो क्या हो जाएगा आपके पास 10 की पावर 11 हर्ट में आंसर आ जाएगा किसी में आ जाएगा आंसर हर्ट मे इतने सई कल पर से कंड ना इतने सैकल्स पर सेकंड कर लेंगे यह है तो रीटड़ है उनीट है मीटर मीटर से मीटर कत गए तो स्ट रीफ्न चलिए नेक्स पर बद देट काना है प्रिक्वेंशी निउौ कलेट करनी टो शेयंग व्य लेंट आपको देर है आतबता इंक्स्त्रोम को कि mo में कनवर्ट करना पड़ेगे मीटर के अंदर एंग्स्वर्ट को क्या करना पड़ेगा बिटा कनवर्ट करना पड़ेगा तो बताओ फिर में क्या था वे एंब्क然后 में वाली totally in a मुथे तो ऍपर 5 1-10 से ए ठीक है घДа सब्सक्राइब बहुत कमजोर है ऐसी बात नहीं है तो आप कैलकुलेट करना यह सही है नहीं है तो चलिए वेवलेंथ आ गई हमारे पास तो बटा निउबार निकाल लेते हैं निउबार किसके कोलता वन वाइवलेंथ तो वन वाइवलेंथ कितने आगे बटा एक अठावन इ में आ जाएगा कोई दिक्कत तो नहीं है अच्छी बात है चली बटा फ्रिक्वेंशी कलकुलेट करने हैं तो फ्रिक्वेंशी होती बटा सी बाइवलेंडा सी है त्री इंटू टैन रिज्टू पावर एट लेंबडा की वैल्यू आ गई हमारे पास दैट इस 58 इंटू 10 की पावर माइनस एट सोल अगर लेंगे आप तो क्या निकल जाएगी आपके पास प्रिक्वेंशी निकल जाएगी तो इस तरह से आज हमने इलेक्ट्रमेगनेटिक रेडियेशन के बारे में पढ़ा उनकी क्रेक्टरिस्टिक पढ़ी क्या होती है इलेक्ट्रमेगनेटिक रे ये अपने दोस्तों के साथ दूसरे स्कूल के बच्चों के साथ शेयर करना नए भूलें और देखते रहे ये जटैन क्लासीज मेरे साथ